आओ बच्चों, आज मैं आपको एक ओबीडियंट बेटे की एक कहानी सुनाती हूँ। आओ सुने। एक वक्त की बात है, मेघालय के एक छोटे से शहर में एक बड़ा ही बुद्धिमान व्यापारी रहता था। व्यापारी की एक छोटी सी दुकान थी जिससे वो अपना जीना चलाता था। व्यापारी का एक बेटा था जिसका नाम था ब्लैंकेट। व्यापारी अपने बेटे ब्लैंकेट से बहुत प्यार करता था। ब्लैंकेट के पैदा होते ही उसकी माँ गुजर गई। ब्लैंकेट हमेशा एडवाइस और सपोर्ट के लिए अपने पिता के पास ही जाता था। ब्लैंकेट ने कभी भी कोई काम अपने पिता की आज्ञा के विरुद्ध नहीं किया था। वक्त गुजरता रहा और ब्लैंकेट बड़ा ही इनडिसाइसिव आदमी बन गया। व्यापारी को इस बात की बड़ी फिक्र रहती थी कि उसका बेटा ब्लैंकेट अभी तक इमेच्योर है। तो एक दिन उसने ब्लैंकेट को बुलाकर उससे कहा, ब्लैंकेट बेटा, एक दिन आएगा जब मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा और तुम्हें अकेले ही दुकान की देखभाली करनी होगी। अगर तुम मेहनत नहीं करोगे बेटा तो तुम अपने आप की देखभाली करने के लिए ठीक तरह से पैसे नहीं कमा पाओगे। मैं चाहता हूँ कि तुम एक खुशहाली ज़िंदगी जियो। क्या तुम मुझे वादा करोगे कि तुम तीन चीज़ों को फॉलो करोगे? ज़रूर पिताजी, ब्लैंकेट ने जवाब देते हुए कहा, बताइए कि मैं क्या वादा करूँ? पहला वादा, व्यापारी ने कहा, हर दिन दुकान की तरफ़ धूप से बचते हुए चलना। दूसरा वादा, हर रोज चावल खाना। और तीसरा वादा, हर एक हफ़्ता एक नई शादी करना। ब्लैंकेट टोटली कंफ्यूज था, लेकिन एक अच्छा बेटा होते हुए उसने तीनों वादों के लिए तैयार हो गया। मैं आपको जो कहेंगे बाबूजी, जो कहेंगे वो ही करूँगा, ब्लैंकेट ने कहा। लेकिन मुझे नहीं पता कि ये कैसे मेरी मदद करेंगे, ये ये वादे। वक्त तुम्हें बताएगा बेटा, व्यापारी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, घबराओ मत। एक शाम व्यापारी गुजर गया। ब्लैंकेट को उसके अंतिम संस्कार करने के बाद अपने पिता को दिए हुए वादे याद आए। वो सोचने लगा कि उसके पिताजी क्या चाहते थे जब उन्होंने उससे ये वादे लिए।
पहले वादे पर मद्देनजर रखते हुए ब्लैंकेट ने अपने घर और दुकान के बीच एक बड़ा शामियाना खड़ा किया। ब्लैंकेट शामियाने पर बहुत सारे पैसे खर्च किए और उसके सारे दोस्त उसका मज़ाक उड़ाने लगे। लेकिन ब्लैंकेट खुश था क्योंकि वो एक आज्ञाकारी बेटा था और हर रोज धूप से बचकर वो शामियाने के नीचे चलते हुए घर से दुकान जाता था। दूसरे वादे के अनुसार ब्लैंकेट हर रोज चावल खाने लगा। लेकिन रोज रोज चावल खा खा कर, खा खा कर वो बोर हो गया था। लेकिन फिर भी वो एक नियम की तरह उसका पालन करता रहा। वो अपने दोस्तों के डिनर इनविटेशंस को ठुकराने लगा, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि दूसरे लोग उसे खाने में चावल के अलावा और कुछ दें। ब्लैंकेट एक एलिजिबल बैचलर था और उसे जल्दी ही बहुत सारे शादी के प्रपोजल्स आने लगे। उसने सारे प्रपोजल्स को अपनी शर्त के बारे में बताया कि वो हर एक हफ़्ता शादी करेगा। कोई भी माँ बाप अपनी बेटी को ऐसी गृहस्थी में नहीं भेजना चाहते थे जहाँ लड़के की हर एक हफ़्ता एक नई नई शादी हो। सारा शहर ब्लैंक ब्लैंकेट के लो मॉरल्स के बारे में बात करने लगा, उस पर थू थू हाय हाय मचाने लगा। लेकिन ब्लैंकेट ने अपना वादा बरकरार रखा। एक गाँव की लड़की बेला, जो ब्लैंकेट के एक अजीब शादी की शर्त के बारे में उसे पता चला। बेला ब्लैंकेट और उसके पिता को जानती थी और ये भी जानती थी कि वो भले लोग हैं। बेला ने ठान ली कि वो ब्लैंकेट से शादी करेगी और अपना इरादा अपने माँ और पिता को बताया। बेला के माँ और पिताजी हॉरिफाइड हो गए, लेकिन बेला की मनाने पर वो शादी के लिए तैयार हो गए। उन्होंने ब्लैंकेट को बेला से मिलने के लिए बुलाया। बेला को देखकर ब्लैंकेट को उससे तुरंत प्यार हो गया। ब्लैंकेट ने बेला से कहा, मैंने अपने पिता से वादा किया कि मैं हर एक हफ़्ता शादी करूँगा। क्या तुम्हें यह शर्त मंजूर है? बेला ने जवाब में सिर्फ़ <laughs> मुस्कुराया। जल्दी ही ब्लैंकेट और बेला की शादी हो गई। बेला ने ब्लैंकेट पर अपना सारा प्यार न्योछावर कर दिया और ब्लैंकेट को भी बेला बेहद पसंद थी। वीकेंड के करीब आने पर ब्लैंकेट रेस्टलेस होने लगा।
हफ़्ते का आखिरी दिन था और ब्लैंकेट बड़ा नर्वस महसूस कर रहा था। उसके दिमाग में बेला को भेज देने की बात चल रही थी। वो ऐसा नहीं करना चाहता था, लेकिन वो अपने वादे के सामने मजबूर था। लेकिन बेला बिल्कुल भी काम थी और आराम से अपने काम कर, काज में कर रही थी। सुबह हुई और ब्लैंकेट जाने के लिए तैयार होने लगा। क्या तुम अभी तक तैयार नहीं हुई बेला? ब्लैंकेट ने बेला से पूछा। मैं कहीं नहीं जा रही हूँ, बेला ने इनोसेंटली कहा। बेला, तुम जानती हो कि मुझे तुम्हें तुम्हारे माँ और पिता के घर ले जाना होगा। मैं अपने पिताजी से किए हुए वादे के आगे मजबूर हूँ। प्यारे पति, जरा सोचो, बेला मुस्कुराकर कहने लगी। आपके पिता एक बुद्धिमान और एक काइंड आदमी थे। क्या वो आपको इस तरह से बर्ताव करने के लिए कहेंगे? तुम्हारा क्या मतलब है बेला? ब्लैंकेट ने पूछा। जब उन्होंने कहा कि आपको धूप में नहीं चलना चाहिए काम को जाते समय, बेला समझाने लगी, तो उनका मतलब था कि आपको दुकान सूरज के उगने से पहले ही जाना चाहिए और सूरज के ढलने के बाद ही घर वापस आना चाहिए। वो चाहते थे कि आप मेहनत करें, ना कि एक शामियाना बनाएँ। उन्होंने आपसे चावल खाने के लिए कहा था। आप एक आज्ञाकारी बेटे हैं और आपने वो ही किया, लेकिन ये उनका मतलब नहीं था। वो चाहते थे कि आप एक एक्स्ट्रावेगेंट खानों से दूर रहें। अब बात आई हर एक हफ्ता शादी करने की, तो क्या कोई इस वादे का पक्का हो सकता है? आपके पिताजी का मतलब था कि आप अपनी पत्नी की देखभाली प्यार से करें, उसे हर रोज ऐसा ही देखें जैसा आपने उससे पहली बार देखा है। ऐसा करने से क्या वो आपको हर एक हफ्ता एक नई पत्नी की तरह नहीं दिखाई देगी? ब्लैंकेट ने मुस्कुराते हुए बेला को हग किया और कहा, बेला, मुझे नहीं पता था कि तुम इतनी बुद्धिमान हो। तुम हमेशा मेरी प्यारी पत्नी बनकर रहोगी। उस दिन से लेकर हमेशा हमेशा के लिए ब्लैंकेट और बेला ने अपनी जिंदगी खुशी खुशी बिताई। कितनी दिलचस्प कहानी थी। आपने क्या सीखा बच्चों? मैंने सीखा कि बुद्धि का इस्तेमाल करना बड़ा ही इम्पोर्टेंट होता है। क्या मैंने ठीक कहा?